हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप बहुत ही आसान तरीके से अपने Facebook के किसी भी अकाउंट का पासवर्ड किस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। जी हाँ, जैसे कि मान लीजिए आपके किसी भी फ्रेंड को आपके Facebook का पासवर्ड पता चल गया है और वह आपकी आईडी का मिसयूज कर रहा है, या किसी ने आपके FB अकाउंट को हैक कर लिया है और आप चाहते हैं कि आप अपना Facebook का पासवर्ड चेंज कर सकें, तो आज का वीडियो खासकर आपके लिए ही बना हुआ है कि आप अपने Facebook का पासवर्ड किस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। तो इस ये जानने के लिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आपको वीडियो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं आपसे बार-बार कह रहा हूँ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखिएगा, जिससे कि आपको पूरे समझ में आ जाए कि वीडियो में किस प्रकार से मैंने आपको बताया है कि आप Facebook का पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करके इसे ऑल पर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके Facebook का पासवर्ड चेंज हो गया है या नहीं। अगर आपको उसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं अपने वीडियो को। तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपने Facebook पर आ जाना है। इस पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर थ्री लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है और आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी पे पहला ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, तो आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर पहला ऑप्शन मिलता है प्रोफाइल का, सेकंड ऑप्शन है अकाउंट का, आपको यहाँ पर सिक्योरिटी का एक ऑप्शन मिलेगा थर्ड नंबर पर। इसके बाद आपको इसके पहले ऑप्शन सिक्योरिटी एंड लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर लॉगिन के नीचे आपको यहाँ पर चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, current password, new password, retype new password. तो करंट पासवर्ड में जो आपका पुराना पासवर्ड है आपको फिल कर देना है, न्यू पासवर्ड में आप जो नया पासवर्ड बनाते हैं वह डाल देना है। इसके बाद आपको रिटाइप न्यू पासवर्ड में जो आपने नया पासवर्ड फिल किया है वही आपको इसमें दोबारा फिल कर देना है। तो चलिए मैं आपको करके एक बार दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैं अपना पुराना पासवर्ड डाल दिया, अब यहाँ पर मैं अपना पुराना नया पासवर्ड बना लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैंने बना लिया। इसके बाद अब आपको अपडेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। फिर इसके बाद आपको स्टे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
जब आप इस प्रकार से क्लिक कर देते हैं तो दोस्तों आपका जो पासवर्ड होता है Facebook का वह पूरी तरह से चेंज हो चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप बहुत ही आसानी से अपने Facebook का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं, मेरे को कमेंट करके जरूर बताइएगा। और चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी तक आपने नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।